Good morning all of you. Next chapter is continuity. ये फ्री फोकट का चैप्टर है, सौ परसेंट फ्री फोकट, कुछ भी नहीं है इसमें, मतलब सिवाय थ्योरी के एक भी चीज़ एक्स्ट्रा नहीं मिलेगी हमें इसमें लिमिट के। हिंदी में जाना जाता है सततता के नाम से, सततता। वैसे तो नाम खुद ही चीख रहा है, कंटिन्यूटी मतलब कंटिन्यूअस, टूट फूट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इंटरवल में भी होती है ऐसी एक चीज़, एक होते हैं डिस्क्रीट इंटरवल, एक होते हैं continuous interval. Open interval one से two is continuous interval, one से लेकर टू तक के सारे नंबर लेने हैं, सही है। Curly braces one, one point five, two, two point five, two point seven five, three is known as discrete interval, जिन्हें कंबाइन करके किसी ओपन या क्लोज इंटरवल को फॉर्म ना किया जा सके, that is discrete interval. तो कंटिन्यूअस फंक्शन, कंटिन्यूअस फंक्शन क्या है भाई? एक देसी आदमी ने कंटिन्यूअस फंक्शन की डेफिनेशन देने की कोशिश की, देसी बिल्कुल एकदम सिंपल डेफिनेशन, ठीक है, कि whenever I try to plot the graph of f x, whenever I try to plot the graph of f x, if one does not have to lift his or her pen, यदि किसी को पेन को लिफ्ट करने की जरूरत महसूस नहीं हो रही, कब? While crossing while crossing over the point x is equals to a, either from left to right or from right to left. Hindi में किसी point x is equals to a को क्रॉस करते वक्त या तो लेफ्ट से राइट या राइट से लेफ्ट ग्राफ बनाते वक्त पेन को उठाने की जरूरत महसूस अगर नहीं हो रही है तो वो ग्राफ उस पॉइंट पर कंटिन्यूअस कहलाता है, ठीक है। ये छह फिगर बना रखे हैं, छह डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबिलिटी किसी पॉइंट पर फंक्शन के साथ क्या क्या हो सकता है, ठीक है। अगर मैं फर्स्ट वाले फिगर की बात करूं, इस ग्राफ को बनाते हुए मुझे पेन को उठाने की जरूरत नहीं पड़ी, तो इस हिसाब से ये वाला ग्राफ कंटिन्यूअस है। फिगर नंबर टू में मैं आया आया आया, गड्ढा खोदा, उछल के ऊपर पड़ गए, मिट्टी डाली, वापस नीचे आ गए, पेन उठाने की जरूरत पड़ी, यानी कि this graph, this particular graph is discontinuous according to the desi definition of continuity. अरे अभी जो दी हमने, ठीक है, इसमें देखो ये जंप है, ये हल्का सा होता बहुत छोटा सा है, लेकिन हमें दिखाने के लिए बहुत बड़ा गड्ढा खोदना पड़ता है ना, है तो पॉइंट भर गई, ठीक है। यहाँ आए, गड्ढा खोदा, मिट्टी खा गए, वापस आके भाग गए।
और मिट्टी खा गए ना, मिट्टी डाली नहीं तो क्या करे फिर, खा गए। तो ये पेन उठाना पड़ा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो, ये चले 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 चले, पेन चल रहा है साथ में, गड्ढा खोदा, मिट्टी ऊपर डाल के वापस नीचे आए, फिर वापस आगे बढ़ गए। ये अलग पॉसिबिलिटी है, इन सबका अलग अलग सिग्निफिकेंस है भाई, ठीक है। यहाँ आए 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 आए, ये यहाँ तक आए, गड्ढा खोदा, मिट्टी खाए, पेट नहीं भरा, फिर ऊपर भागे, फिर वापस गड्ढा खोदा और मिट्टी खाए, फिर भाग लिया आगे, ठीक है। इसमें पेन उठाया, इसमें पेन गुम गया भाई साहब, ऐसे गए <laughs> ऊपर को जाओ, पेन गायब, नया पेन खरीद के लाए, वापस आए भाई, पेन ही गायब हो गया भैया, सॉरी हो गया। तो ये सब किसके ग्राफ है? इस इस पर्टिकुलर छह ग्राफ्स में से सिर्फ एक ग्राफ है जिसमें मेरा फंक्शन कैसा है, अरे कैसा है, कंटिन्यूअस, ठीक है। मगर अलास, अलास समझते हो? और यार इंग्लिश सुधर रही है भाई साहब लोगों की जनरेशन के साथ, नाइस। What is alas? नहीं पता, ऐसे ऐसे अलास है? हाँ बता ना। <laughs> पता है, पता है। एक्सक्लेमेशन मार्क मुझे पता था, तो एक्सक्लेमेशन, पता नहीं मेरे क्यों दिल में से ऐसे आवाज आ रही थी ये एक्सक्लेमेशन मार्क बोलेगी, है ना। Alas is nothing to do with exclamation mark, हालांकि इसका रिश्ता है एक्सक्लेमेशन मार्क से। तुम्हें भी तो इंग्लिश तुम्हारी भी तो सुधर रही है चितौड़ी। <laughs> बता अलास, और कोई ट्राई करेगा अलास? किसी को नहीं पता है। बेहद दुख को रिप्रेजेंट करने के लिए अलास, एक्सक्लेमेशन मार्क दुख थोड़ी होता। अच्छा बोला था एक्सट्रीम दुख जो होता है ना, एक्सट्रीम मतलब दुख के दुख से पागल ही होने वाले थे, that situation is known as alas, that particular position. तो हम क्यों अलास रहे थे भाई? <laughs> लेकिन हमारी जिंदगी में क्या अलास हुआ था बताओ ना, कहाँ बोला था मैंने अलास? अच्छा हाँ, अच्छा है, वैसे सिर्फ एक ही पर्टिकुलर पोजीशन है जो कंटिन्यूटी शो कर रही है, अलास। अलास इसलिए बोला था मैंने कि कोई ग्राफ देके तो पूछेगा नहीं बेटा कंटिन्यूस है कि नहीं है। इतनी खुशकिस्मत थोड़ी हम कि कोई ग्राफ देके हमसे पूछे बेटे बता कंटिन्यूस है कि नहीं है। सही है, ये तो कोई बता देगा यार। तो एक्चुअल में we have to know कि मैथमेटिकली फंक्शन कब कंटिन्यूस है। ध्यान सुनना, मान लो इस जगह पे वैल्यू थ्री है सपोज, ठीक है, इस जगह वैल्यू फोर है, इस जगह वैल्यू थ्री है, सपोज कर रहे हैं थोड़ी देर के लिए, इधर थ्री है, इधर फोर है, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, बहुत ढंग से जवाब देना, यहाँ थ्री, नथिंग। <laughs> ठीक है, अच्छा जल्दी जल्दी बोलेंगे। In this case limit x approaches a, f of x is है three, f of a is three. अरे ए पे भी तो वैल्यू यही है भाई, ठीक है। In this case limit x approaches a is fast, limit x approaches a f x is, तुम भी बोल सकते हो इसके बाद शर्मा मत, three, f of a is four. अरे ये मिट्टी डाली पड़ी भाई। अच्छा, in this case limit x approaches a is है does not exist, three. यहाँ एल एच एल और आर एच एल निकलेगी भाई साहब, L H L three, R H L four, f of a is four, limit x approaches a, f of x, इसमें R H L L H L दोनों निकलेंगे, R H L four, L H L three, f of a not define, अरे डिफाइन ही नहीं है एफ ऑफ ए। अच्छा, in this case limit x approaches a है three, f of a not defined. In this case limit x approaches a does not exist, f of a not defined. तो बेसिकली हमने किया क्या, हमने ये छह फिगर बना के देखो, हमने पूरे चैप्टर, हम पूरा चैप्टर खत्म कर चुके हैं इन छह फिगर में एक्चुअल में, वास्तव में। और हम ये कहना चाह रहे हैं कि इन छह के अलावा सातवीं पॉसिबिलिटी पॉसिबल ही नहीं है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जो उस फंक्शन के साथ हो जाए। देखो वैसे तो दो ही है क्या, या तो कंटिन्यूस होगा या फिर डिसकंटिन्यूस। डिसकंटिन्यूस के हमने यहाँ पे पांच पॉसिबल ग्राफ बनाए, यानी कि पांच पॉसिबल कॉजेज दे दिए हमने जिसकी वजह से फंक्शन डिसकंटिन्यूस हो सकता है। कंटिन्यूटी की सिर्फ एक ही वजह है ये, कब, जब लिमिट भी एग्जिस्ट करे और लिमिटिंग वैल्यू फंक्शनल वैल्यू के बराबर हो, लिमिटिंग वैल्यू फंक्शनल वैल्यू के बराबर हो। सही है, ये फिगर नंबर टू है ना। हाँ, लिमिट एग्जिस्ट ना करे डिसकंटिन्यूटी की एक वजह, फंक्शन डिफाइन है लेकिन लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। फिगर नंबर, मैंने ऐसे नंबर दे दिए क्या, ऐसे दे दिए मैंने number. Figure number three, limit exist करती है लेकिन फंक्शन डिफाइन, डिसकंटिन्यूटी की एक और वजह।
कंसेप्चुअली समझोगे तो लॉजिकली समझ में आएगी चीज। कंटिन्यूटी की सिर्फ एक ही वजह है, लिमिट भी एग्जिस्ट करनी चाहिए, फंक्शन भी डिफाइन होना चाहिए और वैल्यू क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। ठीक है, इसके ना होने की कितनी वजह हो सकती है? एक तो लिमिट एग्जिस्ट ना करे, लिमिट एग्जिस्ट करने के बाद फंक्शन डिफाइन ना हो, लिमिट एग्जिस्ट करती है फंक्शन भी डिफाइन है लेकिन वैल्यू आपस में बराबर नहीं है। ठीक है, लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही, फंक्शन भी डिफाइन नहीं है, same case, neither limit exist nor function define. ये फिफ्थ और सिक्स एक ही केस है, neither limit exist nor function define. तो ये सब तो पांच तो किसके कारण हो गए, डिसकंटिन्यूटी। कंटिन्यूटी की कितनी वजह है? सिर्फ एक। तो मैथमेटिकली क्या लिख सकता हूं भाई साहब मैं? मैथमेटिकली ये उड़ा दूं, मैथमेटिकली हम क्या लिख सकते हैं? A function f of x is said to be continuous at x equals to a if with an extra f, if with an extra f limit x approaches a, f of x must be equals to f of a, and this is the only difference between two chapters, limit and continuity. Limit ने पीछा नहीं छोड़ा हमारा। अरे लिमिट तो हमारा पूरे कैलकुलस में पीछा नहीं छोड़ेगी, क्योंकि बैकबोन भी वही है, हर चैप्टर में लिमिट है भाई, लिमिट ही हर चैप्टर है एक्चुअल में। बहुत अच्छी बात में क्या कहा जाए तो ये क्या कह रहा है ये स्टेटमेंट, लिमिटिंग वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए, फंक्शनल वैल्यू। इतना काम तो हम पहले कर चुके, ये काम जो था हमारा ये पिछले चैप्टर का था जिसमें x is equals to a में हमारा बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। X is equals to a पे फंक्शन डिफाइन है डिफाइन नहीं है मुझे फर्क ही नहीं पड़ता, लेकिन कंटिन्यूटी पे मेरे को इस बात से फर्क पड़ने लगा। पहली बात तो फंक्शन डिफाइन होना चाहिए और दूसरी बात लिमिटिंग वैल्यू के बराबर होना चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो फंक्शन क्या कहलाएगा, कंटिन्यूअस, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा, जिसके ना होने के ये पांच वजह यहाँ पे लिखी हुई, पांच कारण। ठीक है क्या?